दोस्तो इस वीडियो के लिए चाहिए चैनल मत सब्सक्राइब कीजिएगा लेकिन अगर आप किसी भी तरह से शेर कर पाएं तो बड़ी खुशी होगी लेकिन मैं यह वीडियो बना रहा हूँ ना तो आइस्क्रीम की बुराइए करने के लिए और ना यह कहने के लिए कि आपको आइस्क्रीम नहीं खाने चाहिए क्योंकि कभी-कभी मन करता है मैं खुद भी आइस्क्रीम खा लेता हूँ लास्क नाइट फ्रेंड मैं कुछ अलगले विराइटी की आईस्क्रीम घर पर लेकर आया खाने के लिए आमतोर पर क्या होता है कि जब भी फ्रेंड मैं कोई ऐसी आईटम खरीता हूँ यानकी फूड आईटम तो मैं इसकी डेट जुरूर चेक करता हूँ लेकिन मैंने जिस शोप से आईस्क्रीम करी दी थी वो मेरा जानकर था और फ्रेंड से मैं उसको पैसे देकर जल्दी से आईस्क्रीम लेकर घर पर आ गया और फ्रेंड से जैसे मेरा बेटा उसमें से एक आईस्क्रीम निकाल कर खाने लगा तो मुझे ध्यान आया कि मैंने आज इसकी date check नहीं की है तो मैंने उसके हाथ से वो ice cream पकड़ ली और date check करने लगा और friends जैसे ही मैंने date check की मैं शोग्ड हो गया क्योंकि friends उसकी date थी April 2017 देखे friends ये है वो ice cream जिसकी date थी April 2017 तो friends मैं देखकर ये काफे हिरान हो गया क्योंकि वो मुझे काफी अच्छे से जानता भी था इसके इलाबा friends इस पर जो print इसका price था वो था 20 रूपीज उसने मेरे से इसके 25 रूपीज चार्ज भी ले लिये और जो ice cream थी लगबग इसको expire हुए 3 मन हो चुके है खेर friends ice cream के जो variety है वो काफी जादा आती है तो हो सकता है कि rate की confusion होगी हो कि उसने अच्छे से price चेक ना किया हो लेकिन friends मैं एक चीज दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर हमारे किसी चीज को ठीक नखने के लिए फ्रीज चल रहे है और 3 महीने से कोई expire चीज हमारे फ्रीज में पड़ी है तो ये possible नहीं है कि शोप कीपर को ना पता हो कि ये चीज expire हो चुकी है हाँ friends मानली जी है कोई अनपड़ व्यक्तिस ice cream को खरीद लेता या फिर कोई ऐसा व्यक्ति जिसकी ice cream वीक है और अपने बच्चे को वो ये ice cream खिला देता और हो सकता था बगवान न करे कि उस बच्चे को food poisoning हो जाती जिसकी वयासे उसको hospital में admit भी करना पड़ सकता था और उस बेचारे बच्चे को ice cream खाने के कारण injection जा सुईया अपने लगवानी पड़ती इस वीडियो को बनाने का मकसद किसी दुकानदार की निंदा करना नहीं है मेरी request है हर दुकानदार से कि गर्मी का मोसम में है ice cream वगारा जादतर बच्चे खाते हैं तो प्लीज कभी भी कोई ऐसा expire product ना sale करें जो कि बच्चों के लिए नुकसानदाएक हो सकता हो इसके साथ ही मैं हर माबाप से भी request करूँगा कि जब भी वो गर्मी के मोसम में बच्चों के लिए ice cream जा फिर कोई भी food product करी दें उस पर company दुवारा date दी गी होती है आप उस date को जुरूर चेक कर लीजिए friends actually इस वीडियो को बनाने से पहले मैं return करने जा रहा था इस ice cream को लेकिन तभी मेरे ध्यान में आया कि क्यों ना इसकी वीडियो बनाकर आपके साथ share की जाए क्योंकि हो सकता है आप भी कभी अपनी किसी जान पैचान की शोप से ice cream गारा लेकर आई और चोटे बच्चों को खिला दी दे कि बच्चे तो मासूम होते हैं उन्हें तो इतनी जान कर रही भी नहीं होती है कि कोई माबापी बच्चे का दुख जो है वो समय सकता है कि कितना ज़्यादा दुख होता है अब मैं फ्रेंट्स जा रहा हूँ इस ice cream को रिटर्न करने अपने 25 रुपे के लिए नहीं बलकि इस दिकामदार को ये कहने के लिए अगर इस तरह के और भी कोई piece expire जो हो चुके आपके अपास पड़े हैं तो प्लीज उनको dust bean में फैंक दो क्योंकि हो सकता है कोई अपने नन्ने मुनने बच्चों के लिए इस ice cream को लेकर जाएं और छोटे बच्चे इसको खाकर बिमार ना पड़ जाएं friends में ने ये वीडियो बना कर अपने पड़े लिखे होने की जिम्मेवारी जो है वो पूरी कर दी है और उमीद करता हूँ कि आप इस वीडियो का like बटन जरूर दबाएंगे इसके साथ ही आप अपने सबी दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेर करेंगे क्योंकि हो सकता है कि आपके लाइक और शेर के वाज़े से काफी लोगों तक ये वीडियो पहुंच पाई क्योंकि गर्मी का मोसम आ गया है बच्चों ने आइस क्रिम खाना शुरू कर दिया है